देश में वैक्सीनेशन के बीच फिर से कोरोना वाइरस ने को हराम मचाना शुरू कर दिया लगातार बढ़ते खत्रे के बीच देश के कई हिस्सों में लॉकडाउन नाइट कफ्यू लगा रहा है एक बार फिर कोरोना का खत्रा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है इसी बीच लगातार मामले भी तेजी से बढ़ रहे है करोना वाइरस के आंकणों की बात करें तो देश में संक्रमितों की संख्या एक करोड़ दस लाख के पार जा चुकी है स्वास्थि मंत्राले के आंकणों के मुताबिक भारत में पिछले 24 घंटों के दौरान 13,742 नए मामले सामने आए हैं पिछले 24 घंटों के दौरान 104 लोगों की मौत हुई है भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक करोड़ दस लाख 30,176 पर पहुँच चुकी है करोनवाइरस की चपेट में आकर 1556,566 लोगों की मौत हो चुकी है इसके साथ करोनवाइरस को मात देने वाले लोगों का आंकड़ा देश में 1,726,702 पर है नुस्टेस्क